हलो डियर फार्मसिश्टरे एक्जाम एस्परेंट्स तो फार्मस्टीकल जूरस पुड़े जो की बहुत इंपॉर्ड़ेंट सम्जेक्ट हो जाता है फार्मसिश्ट एक्जामिलस के लिए इनसे हम नार्को गेंगे जो कि Pharmacist exam में पूछे गए हैं आप देख सकते हैं यह जितने ही questions है वो different डिफ्रेंट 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 एर में पूछे गए हैं तो यह जो भूख है यह यह आपको प्रिवेस एर्वाचेज अग्जाम में पूछे कर रहे हैं आपके लिए ये book बहुत जादा helpful हो सकती है तो जरूर से इस book को आप purchase कर ले और अपनी preparation को start कर दे जिसका link description box में दिया गया है या फिर आप directly जड़ी से classes app download करके भी आप इस book को purchase कर सकती है साथ ही theory study करने के लिए theory pharmacist exam at your finger team book 24 October को launch हो रही है तो वहाँ पर भी जाकर आप इसे purchase कर सकते हैं क्योंकि ये दोनों book आपके लिए बहुत जादा important है यदि आप pharmacist exam की preparation कर रहे हैं तो चलिए देखते है नार्कोटिक and psychotropic substance में कौन-कौन से चीजें आपको study करनी चाहिए कौन-कौन से question पुछे जा सकते हैं ओकी तो जैसे के आप जानते हैं नार्कोटिक and psychotropic drug कौन से होते हैं जो की habit farming होते हैं जनरली जिनका हमें लत लग जाता है और जो हमें dangerous होंगी हमारी फिर healthy के लिए जैसे के आपने सुना होगा अफीम heroine सुना होगा कोका सुना होगा गांजा अफीम यह सारी चीजे आपने सुनी ही होंगी जो की जनरली क्या है लत लगा देती हैं तो यह सारे क्या होते हैं dangerous होते हैं हमारे लिए इसलिए जो government है उन्होंने क्या किया act बनाया कि इनमें हमें control करना होगा जो इनका consumption हो रहा है उनको हमें क्या करना है control करना होगा क्योंकि यह क्या होते हैं dangerous होते हैं तो इन्हीं के बारे में हमको study करना है कि यदि कि एक्ट है कब आया है तो यदि हम इस एक्ट में दिये गए रूल का पालन ना करें तो हमें क्या सजा हो सकती है कितना हमें पैनाल्टी दिना होगा इन सारे चीज़ों का बारे में हमको study करना होगा यहाँ पर ठीक है तो चले देखते हैं क्या के question पूछे गए हैं तो फर्स् जब सबसे पहले क्या होता था जब पहले, नॉर्कोटिक in इस उसके लिए एक्ट बनाईया गया, सबसे पहले हम यह एक्ट बनाया गया, शबसे पहले हम लोग डिकरते हैं 1857 सबसे पहले एक्ट ऑपियम 1857 में बनाया गया यह जो एक्ट है उतना अच्छे से काम नहीं कर पाया इसके बाद भी यहां पर क्या हो गया इसका कुछ ड्रॉबैक आया अभी भी क्या है इनका कंजप्शन चल रहा था इसलिए सेकेंड जो ओप्यम एक्ट है वो भी पूछ लिया जाता है वो 1878 में आया था ठीक है तो यह सारे दोनों एक्ट को आपको याद में रखना है मेली यह पूछा जाता है 1857 ओप्यम एक्ट के बारे में तो यहां पर करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा 1857 याद रखिएगा 18 यहां पर ऑप्शन मिसलिए आपको कंफ्यूज करने के लिए 19 दिया गया है पर आपको ओप्य हमने क्या देखा ओप्यम एक्ट के बारे में देखा साथ ही आपको एक और चीज़ याद रखना है जो कि यहां था 1930 में तो यह सारे जो एक्ट है इनके विफल हो जाने की कारण फिर क्या बनाया गया ओप्यम को लेकर कोका और क्याना भी से सारी चीज़ों को मिला कर एक एक 2005 में फिर यह एक्ट आया है ओकी तो इसको आपको ध्यान में रखना है ओकी जरूर से इसमें कंफ्यूजन होता है तो एक काम करिएगा आपको जरूर से थियोरी बुक में सारी चीज़े मिल जाएंगी टेबलर फॉर्म में मिलेंगी जितने भी एक्ट है जिरिस्पूडेंस आपको इसली से याद रहेंगी और कंफ्यूजन भी नहीं होगा तो 1985 में आया नार्कोटिक एंड साइकोट्रॉपिक सबिस्टेंस एक्ट अब फिर से एक कोशन पुछा गया है नार्कोटिक ड्रग एंड साइकोट्रॉपिक सबिस्टेंस ओर्डर कम इन फोर्स इल कम इन ट आता है ओके पहले तो हमने एप्लिकेशन डाला है तब आया है उसके बाद जब लागू होने लग जाए वो सारी रूल तब उसको क्या कहेंगे कम इन टू फोर्स इन उसको हम कहते हैं तो जनरली जब दूसरे लाग को हम स्टड़ी करते हैं तो आपने देखा होगा कि जब आता है जैसे कि magic remedy act को यह दी हम लोग देखते हैं तो वह जो एक्ट था वो जैसे कि magic remedy act को हम देखती हैं तो आपने देखा होगा वह जो एक्ट है वह का पास हुआ 1954 में बट कम इन फोर्स जब पुछा जाता है तब 1955 है क्योंकि वह आते हुए 1955 में आया था ठीक है तो इसी प्रकार से confusion के लिए आपको यहां पर पूछ लिया गया है पर आपको यह धियान रखना है जब कभी psychotropic agent की बात हुई तब यह 1985 में भी यह आया है और उसे समय यह पास होकर लागू होने लग गया means आपको 1985 ही correct answer होगा come in force भी पूछा जाए तो ठीक है तो इस प्रकार से confused नहीं होना है पहले ही से आप लो questions को solo करके रखिए तो आपको इसली से सारे questions बनते जाएंगे next question चलते हैं diacetylmorphine is also known as जो के MP energy pharmacy 2022 में पूछा गया है अभी का ही यह latest question है समझ लीजे तो देखें diacetylmorphine तो morphine में कुछ जिनके structure में change हो जाती है तभी जाके heroine नहीं है यह सारे चीज़े है वो बनती है ठीक है तो जो एसिटायल है जो morphine के structure में एसिटायल group जब दो ऐसिटायल group थी कर developer जो जूट जाते है तो उसको हम heroine कहते हैं ओके यह क्या होगा heroine हो गया जो तो कोडीन है यह सारी चीज़े इनी से ही बनती है, मौर्फिन की यह डेरिविटीव होती है, तो यहाँ पर हिरोईन हो जाएगा, करेक कांसर, उसके बाद जो गांजन दिया गया है, चरस दिया गया है, यह सारी क्या है, को यह कैना भी से आप्टेन होती है, आगे चलेंगे, as पर नार्कोटिक ड्रग एक्ट, कंट्रोल्ड सबस्टेन्स, यह जो कोशन है, टू टाइम पुछा गया है, राजिस्थान सामसिस्ट में, अब देखिए, कंट्रोल्ड सबस्टेन्स किसको कहेंगे, जो की कंट्रोल में हो, कंट्रोल मैनर में, जिनको हम लोग यूज करें, उनको कहेंगे, कंट्रोल सबस्टेन्स, मिन्स किसी ना किसी के कंट्रोल के अंदर वो होने चाहिए, तो क्या हो सकती, ड्रग बेंड बाइस्ट, ड्रग नोटिफाइड इन दा सेंट्रल गॉर्मेंट गेजट, ड्रग डिस्पैंज बाइ रेजिस्टर मेडिकल प्रेक्टिस यह साइकोट्रोपिक है, जो कि क्या करेंगे, हैबिट फॉर्मिंग हो जाएंगे, डेंजरस होंगे हमारे लिए, इसलिए हमें जब कभी भी ओपियम हो गई, गान चाहिए, इन सारी चीज़ों की यूज से पहले, या फिर इन टेक से पहले कभी भी इनका यूज है, तब से अंसर क्या हो जाएगा, ड्रग नोटिफाइड इन दा सेंट्रल गॉर्मेंट गेज़िड, इनको हम कंट्रोल्ड सबिस्टीन से कहते हैं, नेस या लेंगे, पेनाल्टी फॉर्डा कल्टिवेशन आफ एनी कैनाबिस प्लांट तू प्रोड्यूस सेल परचेस एंड ट्रांस नार्कोटिक ड्रग एन साइकोट्रोपिक सबिस्टेंस एक्ट रूल और फर्स्ट कन्विक्शन इस, देखिए, रहने को बहुत नंबा चोड़ा है, ये कोशन आपको लगा होगा, और किसका असर क्या हो सकते हैं, बढडारिक लिए दी बोला जाए, कोई भी कैनाबिस प्ल थिके, तो क्या होगा, कितनी पेनाल्टी आपको ये करनी होगी, तो आपको ये आइडिया हो गया होगा, अब तो कि बहुत इंपोर्टेंट होता है नार्कोटिक and साइकोटिक एक्ट, क्योंकि यहां पर ऐसे एजेट्ट जो ओकिया हो गया गाईन्या है, ये साहरी चीज़ है कि penalty भी बहुत ज़्यादा होनी होगी तो इसमें जनरली क्या होता एक लाक आपको penalty देनी होती है अब आप सोचेंगे कि हाँ सेल करके तो इसली से एक लाक मिल जाएगा दे देंगे penalty बट यदि आप पकड़ेगा तो ये भी ध्याद रखिएगा एक लाक तो देना पड़ेगा ही साथ ही दस साल की 10 येर्स की इसमें आपको जेल हो सकती है तो ऐसा यदि करने का किसी का ध्यान आता है कि हमको तो एक लाक इसली से मिल जाएगा penalty रहेगा तो दे देंगे तो ये भी याद रखिए कि 10 साल की सजा भी होती है तो ये आपका जो penalty है उसे जरूर study किया किजिए इससे जरूर से question पूछे जाते है तो correct answer हो जाएगा rigorous imprisonment up to 10 year fine up to 1 lakh रूपीज ओके ये आपको penalty पे करनी होती है ने से लिंगे keeping false account और marketing false statement अंडर narcotic drug and psychotropic substance act 1985 is punishable with जो की केरला फार्मसी 2022 में पूछा गया है अब यहाँ पर दिया गया है false accounts रखेगे यदि जो चली बोल दिया गया है कि आपको sale करना है आपको license है यह भी ठीक है पर यहाँ पर आप जो account रख रहे हैं कि कितना sale हुआ है कितना जो आपका purchase हुआ है यह सारा जो account है उसको आपने कुछ गड़बड़ी किया है ज्यादा लाफ कमाने के लिए अपने account में हेल फेल कर सकती है ज्यादा बेज कर कम का account बना लेंगे फि इसमें 10 साल का आपको penalty मिला था 10 साल का penalty मिला है और एक लाख रुटा पड़ा है वैसे इसमें काफी आपको क्या करना पड़ेगा सजा लेनी पड़ेगी जैसे कि five year यहाँ पर क्या हो जाएगा five year का अब आपको jail हो जाएगा imprisonment up to five year यहाँ पर आपको jail में रहना पड़ेगा यदि आपने कोई भी account में यहाँ पर गड़बड़ी की है तो बहुत रिस्की चीज़े देख सकती है आगे चलेंगे application for cultivation license of opium is made on form जो की HPSC Pharmacy 2022 में पूछा गया है तो इसको कैसे trick लगा कर याद रखेंगे आप अब आपको पता है जो heroin होते है अफीम है ठीक है कोका है कहना भी से गान जाए इस सारे चीज़ों को क्या कह सकते है दो number ही का काम कहते है हाला कि यहाँ पर आपको क्या करना है वही चीज़ काम करने क application देना है पर generally क्या कहते है यह two number का काम है तो आपको यह याद रखना है कि यहाँ पर जो application भी जाएगा वो two number का जाता है ओके तो application form होता है two जो जिसका number होगा यदि हमको क्या करना है opium वगेरा के लिए license चाहिए cultivation के लिए ओके समझ पा रहे हैं इसमेकार से trick लगा कर याद रख लीजेगा आगे चलते हैं चलिए दिया गया है coca opium and hemp come under तो यह जो drug है वो किसमे आने चाहिए आप ही बतलाए चलिए dangerous drug act poison act drug and cosmetic act non obvious यह question two time पूछा गया है odisa pharmacist में तो अभी जख में आपको क्या बतला आ रही थी बा क्या होती हामफूल होती हमारे लिए बॉडी के लिए बहुत ही ज्यादा dangerous होती है क्यों किसमें आती है dangerous drug act में यह सारी चीजे आती है ओकी easy था next चलेंगे drug classified under narcotic drug and psychotropic agent included all except ध्यान दीजेगा हमेशा question में accept और not को बहुत ही अच्छी से आपको question को study करना चाहिए क्योंकि यहाँ पर जो wrong रहता है उसको आपको choose करना होता है तो यहाँ पर क्या answer होना चाहिए जो कि राजिस्थान pharmacist में two time पूछ लिया गया है इसलिए मैं कहते हूं previous year के questions को बार बार swallow करें यहाँ पर देख सकते हैं कितने repetition हो रहे है questions के तो यहाँ पर आपको सारे previous year के questions मिल जाएंगे इसके लिए आपको objective pharmacist exam at your finger team book को prefer करना चाहिए यहाँ पर सारे previous year exam के questions दे गया है जो कि pharmacist में पूछे गया है चाहिए आप कोई आपके लिए बहुत helpful होने वाला है यह book तो जरूरती से purchase कर लीजिए और इसका link description box में दिया गया है okay finess चलते हैं देखिए इसका answer क्या होना चाहिए यदि हम बात करें हसीज दिया है heroin है cocaine है और ephedrine तो अभी तक हमने क्या पढ़ा heroin जो कि die style क्या है morphine है cocaine के बारे में देखा ठीक है और हसीज यह सारी चीज़े आपने सुनी है कि यह क्या है नार्कोटिक है habit forming होती है पर ephedrine को आपने क्या देखा होगा यह mainly bronchodilator होती है भाई तो यह क्या हो गया यह कभी use होगा क्या psychotropic की तरह यह कभी habit forming है नहीं है तो यह क्या है यह आपके opium and hemp come under which act अब आपको थोड़ा doubt हुआ होगा कि मैम हपने तो 9th number में भी just यही question पढ़ा है फिर से यहाँ पर repeat कर दिया गया है उस question को जो कि ओलीशा में पूछा गया था दो बार और यह question है जो कि MP Pharmacy 2017 में पूछा गया है तो आपको ऐसा लग रहा होगा बड़ देखिए य यहाँ पर जो options दिये गया है वो क्या है अलग है different है इसलिए इस question को डाला गया है भई देखिए insecticide act, poisonous act, narcotic and psychotropic substance act and spurious drug act तो अब आपको idea हो गया होगा यहाँ पड़ से कि क्या होना चाहिए answer तो आपको इसका answer comment करके बतलाना होगा okay 11 का answer आपको comment करके बतलाना है मैं सबका comment check करूंगी जरूर से आपको comment करना होगा इसका answer okay नहीं चल दी है example of narcotic drug जो कि किरला PSC pharmacy 2021 में पूछा गया है अब यह भी बहुत अच्छा question है okay चलिए इसको जरूर से solve करेंगे बहुत interesting question है क्या होना चाहिए आपके recording answer देखिए cannabis leaves without top, coca leaves without icgonine and poppy seed, non of this आपको क्या लगता है क्या होना चाहिए answer आप सूचेंगे कि मैं यह तीनों चीजे तो अभी तक हम लोग study कर ही रहे हैं तो यह तो यहाँ पर non of this की जगा all of this होना चाहिए फिर यह question सही होता question में mistake है सोच रहे होंगे आप बट ऐसा नहीं है धान से study कर यह question को example दिया है narcotic drug की तो हर हमेंसा मैं आपको कहती हूँ जैसा कि एक पूरा plant है समझ लेजे ठीक है अभी इसके branches है यह इसका root है ठीक है इसके fruit लगी हुए है समझ लेजी अब यह ध्यान रखिएगा हर एक part में वही सभी strength नहीं रहता कई-कई-कई-कई-क्लांट का हम food part use करती है कुछ का हम branch part use करेंगे ठीक है क आपको सारे plant में पूरे plant की सभी part में वही chemical constraint मिलें ठीक है हम पूरे plant करने particular किसी एक part का use करती है एक plant में ओके और वही plant में particular ली वह chemical constraint रहता है यह बात आपको ध्यान देना है और ऐसा भी होता है कि एक ही part में बहुत से chemical constraint रहते हैं तो यह जो difference है उनको याद रखना है नार्कोटिक है नहीं उनका part इसलिए specify किया गया है कहना भी इसलिए without tops तो without top यह क्या हो जाएगा जो उनका use करते हम लोग लीफ का जो flowering top है उनको में लिए use किया जाता है नार्कोटिक की तरह और उसके बीना तो यह फिल नार्कोटिक नहीं हुआ ना दिया गया है कोका ल भी नार्कोटिक नहीं हुआ पॉपी सीड दिया गया है तो हम पॉपी किसका यूज करते है भाई ओपियम पॉपी क्या होता है वो कैपसूल होता है कैपसूल को हम यूज करते हैं तब वो जाकर क्या होगा नार्कोटिक कहलाएगा और सीड पार्ट कबूल दिया गया है तो के तो इस प्रकार से आपको जरूर से घुमा कर भी कोशन पूछ लिया जाएगा इसलिए पूरे प्रिवेस एर के कोशन को स्वालो कर लीजिए ताकि ऐसा कोई भी कोशन आता है तो आप पहले से उसके लिए प्रिपेर रहेंगे और अच्छा सा आपका एक्जाम जाएगा और आपका इसलिए से फार्मासिज एक्जाम प्लियर हो जाएगा इसलिए दोनों बुक जो है थियोरी फार्मासिज एक्जाम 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 अक्टूबर को launch हो जाएगी तो उसे भी आपको जरूर से purchase करना चाहिए तो मिलते हैं next lecture में all the best